स्वागत है आपका अपने चैनल growwithprashant में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि बहुत लोगों का ये क्वेश्चंस रहता है या फिर नहीं रहता होगा, तो मैं आपको आज बता दे रहा हूँ, क्योंकि वो हो सकता है उन्होंने नहीं पूछा हूँ मुझसे, बट मेरे नॉलेज में आया ये बात, तो इस वीडियो पर इस पर वीडियो बनाना बेहद ज़रूरी है। तो इसमें ये रहता है कि अगर हम कम फीस करें तो क्या हमारा सेंटर चल पाएगा और स्टूडेंट हमारे पास आ पाएगा। इस बात को आपको भी कहीं ना कहीं दिमाग में आया होगा कि हम कम फीस करें तो स्टूडेंट आएगा कि नहीं आएगा। तो देखिए, मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपने नया स्टार्ट किया है और आसपास काफ़ी सेंटर आपके चल रहे हैं तो आपको फ़ीस थोड़ी सी कम रखनी पड़ेगी स्टूडेंट को लाने के लिए। ये एक फैक्ट है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा फीस रखोगे या तो आप उस हिसाब से वहाँ वैल्यू दो, उस सेंटर से आप ज़्यादा चीज़ें आप सिखा रहे हो और कुछ ऐसी एक्टिविटी करा रहे हो तो बेशक आप फ़ीस ज़्यादा रख सकते हो, बट अगर आप नॉर्मल है, उन्हीं की तरह हैं, तो आपको फ़ीस कम रखनी पड़ेगी शुरुआत में। इस बात को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जब एक बार स्टूडेंट आ जाएगा, उनको आप सेटिस्फाई कर लोगे तो हो सकता है दूसरे तीसरे चौथे बैच में आप फ़ीस थोड़ी सी बढ़ा दो तो कोई दिक्कत आएगी नहीं, क्योंकि फिर स्टूडेंट को भी पता चल जाएगा यहाँ पर कुछ अलग एक्टिविटी होती है, कुछ अलग तरीके से पढ़ाया जाता है, स्टूडेंट को सेटिस्फाई किया जाता है। तो कहने का मतलब, अगर आप स्टार्ट में अगर खोलना चाह रहे हो अपना सेंटर तो आप थोड़ी सी फ़ीस कम रख के स्टूडेंट को लाने का एक तरीका होता है कि स्टूडेंट आपके सेंटर पर आपको बुलाना है, क्योंकि ज़्यादा फीस सबके दिमाग में यही रहती है कि फ़ीस भी कम हो और पढ़ाई भी अच्छी हो, तो इस बात की माइंड में रहती है सभी स्टूडेंट के। तो इसी सोच पर फिर हमको चलना पड़ेगा। हमें अपनी सोच अभी नहीं इसमें करनी है कि हम कुछ एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो हम उससे डबल फीस ले लें। तो आप कम फीस में पहले स्टूडेंट को बुला लीजिए, आप कुछ अलग उनको एक्स्ट्रा एक्टिविटी कराइए, कुछ स्पेशल पढ़ाइए और कुछ ऐसा पढ़ाइए जिससे उनके काम आए, उनकी जॉब लग सके। आपका पढ़ाने का उद्देश्य यही होना चाहिए कि उनकी जॉब में आप पूरी मदद करें और उनको ऐसा कंटेंट प्रोवाइड करें कि और दूसरा सेंटर नहीं कर रहा हो। क्योंकि देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कई सेंटर में पढ़ पढ़ के थक गए हैं और मगर उन्हें समझ में आता नहीं है। तो किसी ने चार दिन क्लास ली, किसी ने दो महीने क्लास ली, किसी ने छः महीने, तो वो सोचते हैं सब ऐसे ही पढ़ा रहे हैं। तो आपको फिर यही देखना पड़ेगा कि आपको उस पैटर्न से थोड़ा सा अलग चलना होगा और स्टूडेंट को जब तक ना आए जब तक आप उसको सिखाने की पूरी कोशिश करिए, क्योंकि वो स्टूडेंट फिर आगे बहुत सारे स्टूडेंट को लाएगा। एक स्टूडेंट पता नहीं कितने स्टूडेंट को ला सकता है, ये आप और हम नहीं कह सकते। तो इसलिए स्टूडेंट को सेटिस्फाई बहुत करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए आपको कम फीस और कुछ डिस्काउंट फीस या फिर कुछ ऑफ़र चलाकर उनको बुलाना होगा। फिर जब उनको वैल्यू पता चल जाएगी तो आप फ़ीस आराम से बढ़ा सकते हो, उसमें फिर दिक्कत नहीं आएगी। तो इस वीडियो बनाने का मकसद यही था, जो लोगों को ये डाउट था उनका डाउट क्लियर हो गया होगा।
आगे कुछ और अगर आपके डाउट हैं तो आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए आप मुझको शेयर करिए और मैं उनके बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा। Thanks for watching.